Yash, Srinidhi Shetty, Sanjay Dutt और रवीना टंडन जैसे कलाकारों से सजी Kannada film K G F chapter two ने अपने चौथे हफ्ते में भी शानदार कमाई का सिलसिला जारी रखा। इस फिल्म ने सिर्फ चौथे हफ्ते में जितनी कमाई की है उतनी कमाई अजय देवगन की फिल्म रनवे थर्टी फोर और टाइगर श्रॉफ की फिल्म हीरोपंती मिलाकर नहीं कर पाई है। वहीं फिल्म kgf chapter two की सफलता ने इसके निर्माताओं को फिल्म के तीसरे भाग के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड कर दिया है। फिल्म के रिलीज के चार हफ्ते पूरे होने के दिन इसके निर्माता ने फिल्म के तीसरे चैप्टर की शूटिंग शुरू होने और फिल्म के रिलीज होने के बारे में जानकारी देकर Rocky Bhai के प्रशंसकों को खुश कर दिया। उन्होंने ये भी कहा कि kgf यूनिवर्स में hindi सिनेमा के दिग्गज एक्शन सितारों को लाने की योजना बन रही है और इसमें ऋतिक रोशन का नाम संभावितों की सूची में सबसे ऊपर आता है। देश भर में अपनी मूल भाषा कन्नड़ के अलावा तमिल, तेलुगु, मलयालम और hindi में चौदह अप्रैल को रिलीज हुई kgf chapter two इस साल की देश विदेश में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली पहली भारतीय फिल्म बनी। इस फिल्म ने ओपनिंग के दिन से लेकर पहले वीकेंड, पहले हफ्ते, पहले सौ करोड़, दूसरे सौ करोड़ से लेकर चौथे हफ्ते के कारोबार तक कई बड़े रिकॉर्ड दर्ज कराए। लेकिन चौथे हफ्ते की कमाई के मामले में kgf chapter two अभिनेता विक्की कौशल की film Uri the surgical strike से मात जरूर खा गए, लेकिन kgf chapter two ने जितनी भी कमाई करी हर कोई इसका दीवाना बन के रह गया। देखना होगा कि ऋतिक रोशन क्या इसमें नजर आते हैं या नहीं। आप हमें कमेंट करके बताएं आप लोग कितने एक्साइटेड है फिल्म के लिए। और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब कर दे चैनल Dekho Dekho को।